एमपी के जिलों में चमका सफेद सोना, क्वालिटी के आगे गुजरात महाराष्ट्र भी पिछड़ा। दरअसल मध्य प्रदेश का निमाड़ क्षेत्र सफेद सोने यानी कपास की फसल के उत्पादन में अव्वल माना जाता है। साथ ही गुजरात, महाराष्ट्र और एमपी के खरगोन में भी कपास की बम्पर पैदावार होती है। लेकिन इस साल क्वालिटी के मामले में दमोह के बटियागढ़ ब्लॉक के कनोरा कला गाँव ने कपास में बाजी मार ली है। इस गाँव में कपास की बम्पर पैदावार ने तमाम जिलों को पछाड़ दिया है। दमोह में उगने वाले सफेद सोने की क्वालिटी सभी पैमानों पर खरी उतरी है, जिस कारण वहाँ की कपास की दूसरे जिलों में भारी डिमांड है। किसान ऊँचे दामों पर कपास बेच रहे हैं। सफेद सोने की बम्पर पैदावार ला रहे किसानों का कहना है कि उन्होंने 10 से 12 एकड़ में कपास की खेती की है। इस फसल को करने में किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आई। उनका कहना है कि निदाई गुड़ाई का बखूबी ध्यान रखा गया है। दमोह में उगने वाले कपास की क्वालिटी इतनी अच्छी है कि जैसे ही कपास से भरा ट्रक खरगोन मंडी में पहुँचता है, वहाँ सात से आठ हजार रुपये क्विंटल के हिसाब से बोली शुरू हो जाती है। बड़वानी, गुजरात, महाराष्ट्र और खरगोन में उगने वाले कपास से भी अच्छी क्वालिटी का कपास इस बार दमोह में हुआ है। दरअसल इस फसल की बुआई एक एकड़ में करने पर करीब 10 से 12 क्विंटल की पैदावार होती है। वहीं कपास मंडी में इसे बेचने पर प्रति एक एकड़ पर 10 से ग्यारह हजार रुपए का मुनाफा हो रहा है। आगे किसानों का कहना है कि हमारे गाँव में सिर्फ छह किसानों ने कपास की खेती की है, जिनकी कपास की बिक्री दूसरे जिलों में काफी अच्छे से हो रही है। Bureau report, market times TV.